के का हैं अधने कोण ताति थेर क्रोशे से उंगली वाले साउक्स बनाएं ये मेरी सस्क्राइबर रेक्वेस्ट की थी कि जैसा सलाई YOUR हो चॅट बनाएmm tell me in a गिया है कि अपको इसे निगके लिए Rem Whenever और डियाने कर दो अपने पैर की लंबाई लेंद पूरी लेनी है यहां से यहां से इस जगह तो 17 cm और टोटल यह 20 cm जितने आपका पैर का साई जो और यह चीज जो पैर का यह वाला पोजिशन होता है इस तरह से इसको हम नाप लेंगे अंगुठे हैं और यह पज वाला पोजिशन है पस इतना धहां रखना है कि इसमेंड पोर्शन में हम ऑंगुठे इस तरफ रखेंगे आप उपोजिट डिरेक्शन में अईस सेंड से त्रह में हो जाएगे और यह मैंने यह आप चाहें तो यह उप्शिणल है बांब बढ़र मैंने तीन क्लर से 4 चाड आया, बहुत ही शी है और एक दिन में 2 पहर आराम सेLike कम बनाने को जादा tutर्क बनासे हैं यह लिञंको के बनते हैं, यह बनकुल से यह 2 पर अबे बनाने को जादा बना सकते हैं वर लक्त बना सेlegen, यह बिलकुल सिंपल है , डवल कुछीत में देखिए पीछे से यह ऐसा दिखता है, यह इसका पूरा sleeping है, इससे आप यूतिया, sleepingers, room sleepers जो कहना चाहे हैं, वो आप कह सकते हैं, इसको बनाने के लिए सबसे पहले सके अंगूठे का portion और यह panजी का portion हम बनाएंगे slip, magic ring बनाने के लिए आपको पहले भी देखा हुआ है आपको पता है अगर आप मैजिक रिंग से नहीं बनाना चाहते तो चार चेन में नाके बना सकते हैं यह ऐसे उनको यह इस तरह से दो उंगलिया ली और यह ऐसे लपेटा इस जगा यह जो उंगली पेटा इसा था इस तरह से इस में से यह जो वून है यह लिया यह इस तरह से कुछ देखा यह इस तरह से पिर इसे एक चेन मना के यह सिक्योर कर लेंगे और यहां पे स्टार्टिंग में तीन चेन बनाएंगे एक दो और यह तीन और इस सरकल के अंदर हम आपके अंगुठा अंगुठे की जो लेंथ है अगर आपका अंगुठा पतला है तो आप यह जो यहां से शुरूए स्टार्टिंग यह देखे यह तो यह जो डबल कुछ्या है आप कम बना सकते हैं और उ यहां से काउंट करें तो 1,2,3,4,5 अगर लेंथ कम है तो आप इसको अपने अंगुठे के बटाई और लंबाई के हिसाब से किसी का अंगुठा बहुत लंबा होता है किसी का पंजे वाला portion चोड़ा होता है तो इसके एकॉर्डिंग हम कम यह जादा कर सकते हैं यह इस तर के अंदर जैसे double crochet बनाते हैं धागा लपेटा इसके अंदर circle के अंदर से तीन दो फिर धागा लपेटा दो का एक तीन यह जो तीन चैन बनाई थी यह भी as a double crochet यह जोगी इस तरह से circle के अंदर हम 14 double crochet बना लेंगे अगर आपका चोड़ा कम है तो आप यहां पे 12 या और अपने recording बना सकते हैं यह particular piece में मैंने 14 double crochet circle के अंदर बना है अगर एक magic circle बनाने में आपको problem होती है तो आप 4 chain बना के चार और उसको circle बना लें slip knot से जोड के और उस chain के अंदर उस circle के अंदर आप इस तरह से 14 double crochet बना लेंगे इस तरह से 11 12 13 यह 14 यह 14 यह 14 double crochet हमारी हो गई अब जब यह 14 double crochet हो जाएंगी तो यह जो छोटा वाला सीरा था उनका यह देखे यह दो दिख रहा है यह इसको हम खीचेंगे पूल करेंगे और इसे बहुत जादा तेज से ने खीचेंगे कि उन टूठी जाएं softly gently इसे इस तरह से खीचेंगे और बहुत जादा ना खीचेंगे यह मेरी उन थोड़ी पतली है आपके अगर मोती हो तो आप half double crochet कम कर सकते हैं यह जैसे मैंने half double crochet से यह बनाया है sleeper इसी को आप सेम single crochet यह half double crochet में आप बना सकते हैं यह 14 double crochet हो गई और उसके बाद यह जो हमारा starting हमने 3 chain बनाई थी इसके top पे इसके top पे यह chain दिख रही है इसके यह देखे आप यह दिखे हमेशा आपके हुक पे यह 2 loops आएंगे और इसे हम ऐसे slip stitch से यह जोड़ देंगे यह हमारा circle बन गए फिर यहां starting में starting में हमेशा हम 3 chains बनाएंगे और फिर इसी के पूरे इस पे हम बनाते जाएंगे एक दो तीज़ चर इस तरह से हम पूरा यहां तक बनाएंगे और जहां से हमने chain से start किया था तीन chain से उसके टॉप पे अगर आपको ज्यादा लंबा रखना है तो आप रोज बढ़ा सकते हैं आपको कम रखना है आपका अंगोठा छोटा है पैर चोटा है तो आप अंगोठे यह रोज कम पर सकते यह इतना 5 रोज मैंने बनाई है इसी तरह सर्गुल बनाते हुए और जहां से स्टार्ट किया था तीन चेन से उसी के टॉप पे स्लिपिशिस से हर बार जोड़ते जाएंगे और तीन चेन से स्टार्ट करेंगे यह देखिए हमारा दूसरा अंगुठा यह बन गया और यह वन तू वन टू टू त्री फो फाइव फाइव रोज है अगर आपको कोई तन्फीजन हो तो आप अपने अंगुठे की लेंद यहां से लेके आप जहां से यह यह पांच सेंटिमीटर है आप ना अपलेजिए यह यह पांच सेंटिमीटर यह ना और इसको आप अपने अगर लंबा गुठा है तो एकॉर्डिंग आप उसे कम ज्यादा कर सकते हैं और अगर पतला है बच्चे का है तो आप यह जो उमने 14 से सुरू किया है आप इसको बारा से शुरू कर सकते हैं और यह देखिए सेम हमने स्लिपनाट से जोड़के और इसको बंद कर देना क्लोज कर देना है यह एक चेन लेखिए और यह हम इसे अलग कर देंगे बंद करके यह इस तरह से इसे अब यह माराग बुटे का पोश्चन बन गया अब हमें यह पंजी का पोश्चन बनाना है पंजाबी सेम फाइव रोज ही बनाने है और यह इतना पंजी का पोश्चन है और यह किसी का चोड़ा होता है तो आप इसे एक राउन बढ़ा सकते हैं इसको भी स्टार्टिंग हम वैसे ही करेंगे जैसे हमने इसको किया था अब बनाई थी मैजिक रिंग बना के चोड़ा यह इस तरह से मैजिक रिंग बनाई यह देखे इस तरह से मैजिक रिंग बनाई ऐसे लिया और यह यह और अगर इसमें आपको कोई confusion है नहीं clear है ऐसे तो आपने कई बार बनाया है तो आपको clear होगा इस तरह से आप नॉर्मल एक दो तीन चार पांच पांच चैन लेके फर्स्ट वाली चैन में ऐसे slip stitch से इस तरह से एक circle बना लेज़े और इस circle के अंदर अब यहाँ पर स्टार्टे में हम थ्री चैन्स वन टू एंड त्री और इसे दागला पेटा और इस circle के अंदर से हम 14 double crochet यह दो धागला पेटा दो का एक यह जो साथ में उन है उसको भी इसी तरह से लपेटते जाएंगे तो इसी में यह चिप जाएगा इसी जैसे हमने इसमें 14 बनाई दी उसी तरह से हम इसमें भी 14 चैन चौदर डबल क्रूश्य बना के और यहाँ जहां तीन चैन थी इसके टॉप पॉली चैन में हुक को इंसर्ट करके और स्लिप इस्टे से जॉइन कर देंगे कि और कि लिए देगे 14 के अंदर 14 क्रूश्य हो गई यह मारी तीन चैन थी जहां से हमने यह देखि刃 यह start किया थे इसके यह टॉप पे इस तरह से दो इस च्रिंग सा गए यह एक और ये दो इस्ट्रिंग सा गए इसको इसलिया श्ली पिस्टिस से यह यहां पे जॉइन कर दे इस तरह से अब हमारा यह यह वाली चीज उपर का अब हमेन ये 14 थे अब हमें ये पूरे हर के अंदर दो-दो डबल क्रोशिया बनानी है तो मतलब 14 क्या ये ज़स डबल हो जाएगा यहां पर स्टार्टिंग हम 3 चैन से ही करेंगे 1, 2, and 3, 2, next वाली चैन में, 2, double क्रोशिया एक सेम चैन में, 2, इस तरह से ये 14 के 28 हो जाएगे अगर आपने 6 से शुरू किया है, 6 double क्रोशिय से शुरू किया है तो आपके 12 double क्रोशिय हो जाएगे और यहां पर आके आप यहां पर जो चैन स्टार्टिंग चैन थी उसके टॉप उली चैन में आप जोईन करके स्लिपिस्टे से जोईन कर देंगे और इस तरह से जो 28 हो जाएगी तो 28 के बाद आप हर स्टार्टिंग में तीन चैन लेते जाएगे और इसी तरह से 5 रोज आप बना लेंगे अगर आपका पंजे वाला पोजिशन थोड़ा नंबा है तो आप अंगुठए का 5 है तो इसका 6 कर सकते हैं तो सेम रोज रखी मैंने इसमें 6 किया लेकिन जैसे 5 rows है तो मैंने इसमें 6 rows किया है तो आप इसको उसी तरह से बस पहला वाला 14 था उसके बाद हर चेन के अंदर 2 double crochet करनी है तो यह 28 हो जाएगा फिर वही repeat करते हुए 5 rows हम ऐसे round करते हुए last में यहां 3 chain से starting 3 chain से करेंगे और उस पे जब end करेंगे तो उसको slip stitch से join कर देंगे इस तरह से 5 rows या 6 rows जो हम complete करेंगे पंजे वाले portion के लिए देखे चौदर बाद यह 28 वाला round हो गया अब यहां starting हमने 3 chain से की अब इसी पे हर chain के उपर एक एक बनाते जाएंगे तो 28 double crochet बनाते वे हम 5 rounds या 6 rounds complete करेंगे इसका यह पंजे वाला portion भी बन गया और यह पंजे वाला portion अगर हम ऐसे देखें तो बिलकुर same है यह अगर ऐसे इंची ठेप से ना परें measuring tape से तो इस अगर starting point से रखें ऐसे और यहां तक तो यह 6 यह 6 cm है यह 6 rows है इस तरह से बिलकुल एक वाल है अब इसको हम attach कैसे join कैसे करेंगे इन दोनों पीसों हम यह देखते हैं इस तरह से हमें join करना है अब हमें यह ध्यान रखना है कि जहां पर हमने यह slip stitch से जोड़ा है अगर हम बहुत ध्यान से देखेंगे तो थोड़ा सा यह पता चल यह जो बोड़ी वाला पोर्शन है यह नीचे रहे और यह जो finished portion है यह ऊपर रहे अब यह यहां पर हमारा end हो गया तो इसको मैसे कर लेंगे इस तरह से और यह हमारा अंगुठी वाला portion है और यह हमारा यह तो इन दोनों को हमें पकड़के जोबना है और जो यह जहां से ज होता है लेकिन यह portion थोड़ा ज्यादा फिनिश है तो उपर आएगा तो अच्छा लगेगा फिर यह धागे को पकड़के इन दोनों portion को हम ऐसे पकड़ेंगे यह इसे भी half-half कर लिया है अंगुठे वाले थम वाले portion को भी half-half और यह भी half-half और दोनों को पकड़के और यह यहाँ यह देखिए यह इस chain से और यह इस तरह से इसमें से निकालेंगे और यह slip stitch से यह से यह दोनों portion हमारे जोइन हो गया और यहाँ भी start तोनों portion जोइन होंगे यह देखिए इस तरह से अब यह pocket से लग रहा है और यह तीन chain हो वन टू एंद त्री और फिर हम double crochet यहां से शुरू करेंगे और इधर तक हम इसी तरह पूरे चारों तरफ यह ऐसे double crochet बनाते जाएंगे एक chain में एक chain में एक double crochet बनाएंगे और अगर बीच में हमको लगता है कि यह वाला portion चोड़ा है बहुत जादा यह आपके पंजे से जादा हो रहा है यह तो हम पीच बीच में एक दो फंदे decrease कर देंगे वह मैं आपको कैसे decrease होंगे क्योंकि वह फैला फैला सा लगेगा बड़ा धीला होता है दूलने के बाद और यह तीन chain से हमने start किया यह इस तरह से नेक्स्ट में इस तरह है और डिग्रीज के लिए जो मैं बता रही थी वह हम बैक साइड में करेंगे इधर से हमने जोड़ना शुरू किया है हम यहां जोड़के जहां से हमने शुरू किया था यहां पर यह जहां हमने दोनों पोशन जोड़े थे यहां पर जब बैक में आ जाएंगे फिर हम देखते जोड़ा था थंब और यह पंजी वाले पोशन को हम यहां पर आ गए तो उसके बार हम यहां जो लास्ट स्टेज होगी इसको हम देखिए ऐसे करेंगे और यह यहां पर यहां पर जुड़ा है इसमें आपको क्लियर हो जाएगा यह देखिए यह वाला जो पोशन है यह दो हमारे फंदे हमारे हमारे हुक पर है यहां पर हम यह फ्रस्ट ऑ चेयं चोड़के पंजे वाले पोशन में फर्स्ट स्टिच शेंट चोड़के यह यह ऐसे हम लेंगे डबल कोशिया बनाने बनाने के लिए तीन, धागले बटा, तीन का दू, और यह पहले से मैं भस दे, अब इन तीनों को एक साथ हम यह ऐसे कर देंगे, यह इस तरह से, यहां पर थोड़ा सा गैप आएगा, तो इसको हम बात में कवर अब कर लेंगे, फिर से आप देख लेजिए, यह इस तरह से, यह तो नॉर्मल जैसे double crochet बनाते हैं, यहां जो last वाला है, यहां हम नहीं बनाएंगे, और इसके यह को दो छोड़के, यह तीसरे वाले में यह ऐसे, और फिर जैसे नॉर्मल बनाते हैं, इस तरह से हम बनाते जाएंगा, बस यहां पर दो का एक करेंगे, तो यह यहां बनाते हैं, यहां बन इस तरह से आएगा अभी होल दिख रहा है बाद में जो कर जादा दिखता है तो इसे हम हलके से सूई से ये कर देंगे और फिर इस तरह से ये डबल गोर्शया बनाते वे हम जहां पर ये स्टार्टिंग से की थी यहांपे नहीं पर ला कि छ्मिश्रिंग कर दिए इस यहांपे अगयां से हमने त्रिचेन से स्टार्टिंग की थी अब यह चेन है यह त्री चेन है इसके टॉप पर यह टॉप वाली चेन में यह दूप स्ट्रिंग्स हैं इन में इसलिया और यह स्लिप स्टेस से इसे जोइन कर दिया अब आप देख रहे होंगे कि यह दोनों पंजे अब था में इस तरह से कि इसे लिए कर देख से तरह से तियार हो गया अब इस तरह से देकिये जैसे हमने यह सलाई अब के उनकलों प्रेट्व एल्न के तक हैं तरह से वह दिवाला सूक्स है जैसे इसमें कलर और अलग अलग विरेशन दियाइए November छालसे यीश और वी जूद डाले हम ये डिजाइन डालकी होओं उसी चारते हम इस उसमें भी डिजाइन डाल सकते हैं लेकिन कि ओप ड्याएन ने चाता है इस यह था बिल्कुल मे लिए जोड मेरा धिन्नर्स जोरो इसलिए इसको अब हमें यह हमारा portion जुड़ गया अब इसी चारो तरफ ऐसे जोड़ते हुए हमें यहां से लेके जितने हमारे पैर की length है जो हमारा यह जैसे suppose यह पैर है तो यह पैर का यह वाला portion होता है यह जितना लंबा हमारा पैर होगा क्योंकि हमारा अल्रडी इतना पोर्शन तो ये थम और पंजे वाला पोर्शन बन गया है, तो जो बाकी पैर की लेंद्ध होगी, जो हमारे फुट की लेंद्ध होगी, उतने रोज हम इंचेज में नाप लेंगे, जिसमें भी आप नाप लेंगे, अगर आप उंगल से नाप ना जाते हैं, तो ये पोर्शन तो हमारा हो गया है, तो इसे हम एक्स्प्लूट करके और उसको हम इंचेज में ऐसे नाप लेंगे, जैसे सपोस हमारा ये 4-10 cm है, यहां तक ये 10 cm है, तो ये हम इसमें जितनी रोज आएंगी, उतने रोज हम बना लेंगे, मैने जैसे मेरा यहां तक, यहा से अगर हम काउंट करें, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, और ये 10, और ये 11, ये 11 रोज हम इने बनाया, तो इसी चारो तरफ डबल क्रोशिया बनाते वे, हम ये 11 रोज बना लेंगे, 11 रोज बनाने के बाद, ये देखिए, ये इस तरह से, ये यहां से, यहां तक, 11 रोज बनेगा, और फिर हम ये वाला, ये जहां से पैर से डालेंगे, ये वाला पोशन हम बनाएंगे, तो अब हमें सिर्फ सिंपल, चारो तरफ जैसे हमने ये बना लिया है, ये, तो इसी चारो तरफ हम, डबल क्रोशिया बनाते ये अपने पैर के अकॉर्डिंग, अगर मैं इसके अकॉर्डिंग चलती हूं, तो मैंने 11 रोज बनाने हैं, और अगर आपको ये बहुत फैला फैला लगता है, तो आप एक दो जगफ हंदे, डिक्रीज भी कर सकते हैं, डिक्रीज में जैसे मैंने आपको पहले बताया था, और जब भी स्टार्ट करेंगे, जैसे हमारा यहां पे इस्टार्टिंग है, तो स्लीपेस से होगा, और स्टार्टिंग हमारी 3 जैन से, 1, 2, 3 और इससे, ये नेक्स में इस तरह से, ये ये यासे. और अगर मैं decrease आपको बता रही थी कि बीच में एक या दो जगह आप इसके कर देंगे तो यह बहुत फैला हुआ लग रहा है यह फैला हुआ नहीं लगेगा अगर आपको ऐसा लगता है अपने पैर में डाल के देखें अगर आपको धीला लगता है तो नहीं अदर्वाइस कोई ज़रूरत नहीं है जैसे decrease करना है तो यह ऐसे लिया यह तीन फंदे हो गए हुग पे तीन का दू किया अब यह नॉर्मली हम दो का एक करेंगे लेकिन हम यहां पे दो का एक नहीं करेंगे जब हमें decrease करना होगा फिर हम next stitch में इसी तरह से यह दो का एक करेंगे अब हमा करेंगे और फिर इसी तरह से बनाते जाएंगे और हमारा जब यह पूर्शन कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद हम फिर देखते हैं और यह हमारा जहां से हमने जोड़ा था तो यह पोर्शन पीछे आगया लब पता बिल्कुल भी नहीं चलता लेकिन आप बहुत ध्यान से देखें यह लाइट गलर का उनो तो पता चलता है तो यह हम पूछ पीछे रखेंगे और यह फिनिश्ड पोर्शन हम आगे रखेंगे